अगर आप Shopee account को delete करना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए आपको पूरी जानकरी मिल जाएगी account को permanently delete करने के लिए नीचे दिखिए me पर आपको click करना है उसके बाद आपको नीचे आना है नीचे दिखिए account settings एकाउंट settings पर क्लिक करने बाद आपको फिर से नीचे आना है नीचे आप देख सकते हैं request account deletion आपको इस option पर क्लिक करना है एकाउंट को permanently delete करने के लिए आपको okay बाले बटन पर क्लिक करना है और आपको फिर से proceed आपको यहाँ पर क्लिक करना है आपने जिस mobile number से login किया है वो mobile number आपको डालना है अगर आपने mobile number से login नहीं किया email ID से login किया फिर भी आपको यहाँ पर आपको एक mobile number डालना है mobile number डालने के बाद आपको next पर क्लिक करना है आपके मोबाई नमबर पर एक OTP आईगा, OTP डालने कब बाद Next करना है, उसके बाद यहाँ पर Reason पूछा जाएगा, Select Reason यहाँ पर क्लिक करना है, Select Reason पर आपको तीन अप्शन मिलेंगे, नीचे आपको Others मिलेंगे तो आपको Others पर क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पर आपको Reason लिखना है, reason आपको यह लिखना है, I am not interested, reason आपको other select करना है, उसके बाद I am not interested लिखना है, email ऐड़ी आपको वही ड़ना है, जिससे आपने login किया था, उसके बाद यहाँ पर tick मारना है, और फिर submit पर click करना है, confirm deletion का option आएगा, तो यहाँ पर आपको confirm वाली बटन पर click करना ह फिर आपका जो account है, वह permanently delete हो जाएगा, वीडियो को लाइक करें, शेर करें, और आपने अभी तेक हमारी चैनलों को subscribe नहीं किया, तो subscribe करें जो और साथ मैं वेल आइकन को फिर फ्रेस कर दें